हेलो दोस्तों कैसे आप सब मैं हूँ बहुत परिया और आज मैं आपको एक ऐसा रूम दिखाने वाली हूँ जहां मैंने पुरा डिकोरेट करके रखा है ब्लू और रेच से और वहां मैंने नेदर से लाए हुआ वाइन्स वगेरे चीजों से डिकोरेट किया है तो चलो चर्ड के तरफ जाने के लिए यह वो सी करेट सीडे तो चलो शलते हैं यह हम चुर गए हम आगे एक सी करेट रास्ते मीं चलो चलते हैं लैच को दोस्तों यह रहा वो दर्वाह अब हम इसे ब्लू करेंगे यह मैंने कर दया लिए ऊपन और इसमण भी बंद भी लिए हैं य यह रहा रेड कलर का लैम्प और आप दिखाऊंगे आप लेकों को ब्लू कलर का ट्री और वाइन्स और फंगस भी चलो देख लेते हैं यह हमारा ब्लू कलर का ट्री फंगस वाइन्स वगेरा और यह हमारा ब्लू कलर का लैम्प तो कैसा लग रहा है कॉमेंट में जरूर बता गाइज हम उस सिक्रेट जगह से आ गए हैं तो अब राद भी हो चुकिए सेलो चोही लेते हैं गुड़ नाइट तो सुभा हो गई है गाइज और आप सबको में एक बात बतन चाती हूँ सोते सोते मैंने एक अपना देखा था की एक आद्मी मेरे दर्ाइख खेतीवारी करके बहुत जाता पैसे कमा रहा था तो क्योंकर ना मैंने सूछा मैं भी खेतीवारी कर लो चलो चल्डी से हम चाते हैं उट काटने और पानी लाने फिर हम ग्रास को काटकी सीज में कोंफर्ट करेंगे तो चलो जल्दे से हम यह कर लेते हैं गाइज यहां मैं मिट्टी खोद रही हूं ताकि खेती कर सको उसकी बाद एक हॉई भी बनाना है मैंने यहां च्छसे जगा स्चूर्स कर लिया है जहां मैं खेती करूंगी तो अब मैं यहां उड़ लगा रही हूँ मैंने यहां उड़ लगा दिया और बुक्ट में से पानी लाके भी यहां डाल दिया है अब इसमें मैं लगाउंगी डर्ट तो चलो लगा लेते हैं डर्ट तो अब मैं बनाऊंगी हॉई तो उसके लिए मुझे चाहिए होगा स्टिक और मैंने यहां बना लिया फॉर स्टिक और अब बनाऊंगी वन हॉई तो अब चलो इसे खोद जाए गाइस मैंने मेरे चेस्ट में से टू बीटरूट सीट्स और थ्री पंकिन सीट्स ला दे हैं अब मैं ग्रास को काट के उसे में बतलूँगी सीट्स में तो चलो ग्रास को काट लिया जाए तो मुझे फाइनली मिल गया है थार्टीन सीट्स तो चलो अब इसमें लगा देते हैं और ये में लगा रही है इसमें सीट्स तो गाइस वीडियो को यहीं खत्म करते हूं अगर वीडियो अचे लगा तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना महत भूलेगा बाइबाइ